वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
तो चलिए sagittarius आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और देखिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव करने की बात करता है। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि जो भी आप कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलेगी। अब ये कार्ड रिवर्स है तो यही चीज़ें आपको किसी लेवल पे बॉदर कर सकती हैं। सबसे पहली बात तो देखिए अगेन मैं कहूँगी जो काम आप कर रहे हैं उसमें चैलेंजेस आ रहे हैं, छोटे-मोटे इश्यूज मसले आ रहे हैं। अब ऐसे में आप घबरा गए, आपने गिव अप कर दिया तो फिर आप परेशान होंगे, क्योंकि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया ये कार्ड इनफैक्ट विक्ट्री की बात करता है, सक्सेस की बात करता है, लेकिन with extra effort, with extra initiative, with extra actions. तो अब फिर से कहूँगी अगर आप घबरा गए तो फिर मैं कुछ नहीं कह सकती हूँ, लेकिन अगर आपने गिव अप नहीं किया, विल पावर डिटर्मिनेशन के साथ बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली चीज़ों को डील किया, तो आपको वो सक्सेस, वो विक्ट्री ज़रूर मिलेगी जो आप डिज़र्व करते हैं, जो आप चाहते हैं। इनफैक्ट देखिए इस कार्ड का एक मतलब ये भी है, जो डर गया सो मर गया, और डर के आगे ही जीत है। तो इन चीज़ों को अगर आप माइंड में रखेंगे, इन चीज़ों को फॉलो करेंगे, आप डरेंगे नहीं, घबराएंगे नहीं, और अपने मन में अगर ठान लेंगे कि भाई जो भी हो मुझे तो ये काम करना ही करना है, मुझे तो इस चीज़ को अचीव करना ही करना है, यकीन मानिए आप अचीव कर लेंगे। लेकिन ज़्यादा चांसेस मुझे दिख रहे हैं sagittarius कि आप घबरा गए और आपने गिव अप कर दिया। अब देखिए ऐसी एनर्जीज़ में तो कोई भी सक्सेस को नहीं पा सकता है या फिर अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर सकता है। तो इन्हीं चीज़ों का ख्याल रखें, ये वीक आपका अच्छा जाएगा, क्योंकि टैरो गाइडेंस के लिए होता है और पहले से ही अगर आप ये रीडिंग देख रहे हैं, गाइडेंस लेके आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर परेशान हो सकते हैं। एंड, uh, पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है पीछे हो सकता है किसी चीज़ को लेकर आप बहुत परेशान हो रहे थे, बहुत ज़्यादा एक यू नो रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस आप महसूस कर रहे थे, यानी कि बंधा हुआ महसूस कर रहे थे। आपको ऐसे लग रहा था कि बस कुछ दिख ही नहीं रहा, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा, एक कन्फ्यूजन हो रही थी और कन्फ्यूजन के साथ साथ कहीं रेस्टलेसनेस भी हो रही थी। तो इस वीक कहीं आप इन्हीं एनर्जीज में से बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर सिचुएशन सर्कमस्टेंसेस ऐसे आ रहे हैं कि इन्हीं एनर्जीज से आप बाहर निकल रहे हैं।
अब देखिए पूरी तरीके से आप 100% नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि हम सब लोगों के पास कोई ऑन ऑफ का बटन नहीं है जिसको हमने यू नो ऑफ किया और टेंशन एंजाइटी ख़त्म, और ऑन किया और अच्छी और ब्यूटीफुल चीज़ें आ गई। ऐसा तो होता नहीं है। जब हम एक फेज से, जब हम एक एनर्जी से गुजर रहे होते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है उसमें से बाहर निकलने में और कम्प्लीटली एक रिलैक्सेशन या फिर एक पीस महसूस करने में। तो ये वीक उस तरीके की एनर्जीज रह रही हैं जहाँ पे अगेन जो भी चीज़ें बॉदर कर रही थी, जिन चीज़ों को लेकर कंफ्यूज महसूस कर रहे थे, हेल्पलेस होपलेस महसूस कर रहे थे, उनमें से आप बाहर निकल रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यू नो 100% आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। अभी 100% एक हैप्पीनेस जॉय नहीं महसूस कर रहे हैं। बट येस, आप अगर उन चीज़ों में से बाहर निकल जाएंगे तो धीरे-धीरे आप ज़रूर उस चीज़ को भी अचीव कर पाएंगे या करेंगे। तो ऑल इन ऑल देखिए पर्सनल फ्रंट में चीज़ें जो पहले थीं, जो अगेन आपको परेशान कर रही थी, उनसे बेहतर होता हुआ दिख रहा है। तो फिर से पूरी तरीके से बेहतर नहीं हो रहा, लेकिन जब हम उन चीज़ों से निकल रहे होते हैं तो वो भी कहीं हमें किसी लेवल पर एक सुकून दे रही होती हैं कि चलो भाई अब फाइनली हम एक दिन निकल जाएंगे या हम जल्दी निकल जाएंगे और चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। और प्रोफेशनल में मैंने आपको बताया आपके ऊपर डिपेंड करेगा कैसा जाएगा। अगर आप डरेंगे नहीं और गिव अप नहीं करेंगे, बहुत बोल्डली करेजसली चीज़ों को डील करेंगे तो अच्छा जाएगा, नहीं तो ख़राब जा सकता है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लव अबाउंड अबाउंड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि नई शुरुआत इस वीक किसी भी फ्रंट में हो सकती है जो एक हैप्पीनेस, एक जॉय ला सकती है। लेकिन देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है हम उस फ्रेम ऑफ माइंड में रहें, हम थोड़ा सा पॉजिटिविटी के साथ चीज़ों को देखें। कितनी बारी हमारी लाइफ में सब कुछ अच्छा होता है लेकिन फिर भी हम उन चीज़ों को एंजॉय नहीं कर पाते हैं और उसका सिर्फ एकमात्र रीज़न होता है कि हमारा स्टेट ऑफ माइंड नहीं होता है। दस चीज़ें अच्छी हैं लेकिन एक चीज़ जो अच्छी नहीं है ना, उस पर इतना फोकस करते हैं, इतना क्रिप करते हैं कि बाकी दस चीज़ों को भी नहीं एंजॉय कर पाते हैं। तो फिर से इन जनरल का कार्ड कहता है कि एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे इस वीक हो रही है जो आपके लिए बहुत हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन लेकर आएगी। लेकिन मैं आपको कहूँगी कि जब तक आप एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में नहीं होंगे, इस नई बिगनिंग को आप ना तो देख पाएंगे और ना ही इंजॉय कर पाएंगे। तो उस फ्रेम ऑफ माइंड को लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जेमिनी साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया।
humayun mehboob कहते हैं कि यह हफ्ता कौस वालों के लिए मुख्तलिफ मवाक़े का हामिल हो सकता है। आपकी ज़िंदगी में नई तवानाई और जोश पैदा हो सकता है। अपने मकसद की तरफ तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत होगी। माली मामलात में मोहतात रहें और गैर ज़रूरी खर्चों से बचने की कोशिश करें। दोस्तों और ख़ानदान के साथ वक्त गुजारना खुशी का बाइस बन सकता है। मोहब्बत के मामलात में यह हफ्ता कुछ पेचीदगियों का सबब बन सकता है, लिहाजा बातचीत में शफाफियत को तरजीह दें। पेशा वराना ज़िंदगी में नए मवाक़े सामने आ सकते हैं, मगर उन्हें कबूल करने से पहले गौर करें।
आपके जॉब हाउस में जो कौस अफराद या बहनें हमारी मुलाजमत में हैं, उनके लिए वहाँ पे कितना अच्छा सितारा है कि ये दो तारीख़ें चाह के भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगी। हाँ, हेल्थ वाइज आप लथार्जिक ना खुद को फील करें, आप अपने आप को ज़रा लो ना फील करें, वरना अल्लाह ना करे बाकी यहाँ पे ऐसा कोई मसला नहीं है कि आपकी हेल्थ के लिए जो है ये, क्योंकि ये दो डेट्स हैं सिर्फ, लेकिन ये वहाँ पे कितने प्यारे सितारे की मौजूदगी है कि ये आपका दो तारीखें भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आगे चलते हैं, सिक्स सेवन एट, इसमें भी शुक्र है घर का माहौल अमन में है, सुकून में है, अपने अज़दवाजी ज़िंदगी में या अपने कारोबारी अगर कोई मामला है सजिटेरियंस, या अगर आपने किसी से अपना कोई इशू मनवाना है तो ये डेट्स बहुत कंपेटेबल हैं और आप बिल्कुल अपने इशू को मनवा सकते हो, जो मामला आपको अगर कोई डिस्टर्ब कर रहा है इन तीन तारीख़ों में, क्योंकि ये आपकी फेवर में है। नाइन्थ और टेंथ सितंबर कुछ ख़र्चे की इंडिकेशन मोई देती हैं, जिसमें अल्लाह ना करे आपको कोई थोड़ी सी नागवार ख़र्चा गुजरे या गलती से फजूल खर्ची ना हो जाए, या इन दो दिनों में, चलिए हम इसको वन लाइनर मैसेज बना लेते हैं, इन दो तारीख़ों में नाइन्थ और टेंथ सितंबर जो भी आपके माली मामलात हैं उनमें आपने बहुत केयरफुल होना है। इन दो दिनों में सिर्फ जो है माली मामलात में आपने ज़रा सा केयरफुल होना है। उसके बाद हम आगे चलते हैं सजिटेरियंस, जो सितारा फोर्थ ऑफ सितंबर से सीधा हुआ है वो हमारे जो सजिटेरियंस जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए गुड लक करेगा। उनके दिमाग में चीज़ें समझ भी आएंगी, लिखा भी जाएगा, पढ़ा भी जाएगा और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अच्छे रिजल्ट्स भी आ सकते हैं। या मनपसंद जगह अगर कहीं एडमिशन चाहते हैं तो भी आपके लिए यहाँ पे एक अच्छी खबर हमें नज़र आती है।
उसके बाद हम देखते हैं कि वो सेजिटेरियंस जो कारोबार में हैं, अच्छा एक और भी यहाँ पे बता दें, वो सेजिटेरियंस जो ओवरसीज़ ट्रैवल करना चाहते हैं, टाइम आपकी फेवर में है। वो सेजिटेरियंस जो कोशिश में हैं कि कोई पेपर वर्क से रिलेटेड काम किसी ऑफिस में फंसा हुआ है, किसी एम्बेसी में फंसा हुआ है, किसी सरकारी दफ्तर की नज़र हुआ हुआ है, कोशिश में लगे रहिए। एक सितारा फोर्थ सितंबर से सीधा हो गया, दूसरे ने आपके हक में घुटने टेक देने हैं सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर को। तो कामयाबी इन एनी केस हमारे सेजिटेरियंस का मुकद्दर है अगर आपने कोशिश को गिव अप ना किया। कारोबारी जो हजरात हैं, अच्छी खबरें, अच्छे मौक़े भी हैं, लेकिन शायद कुछ चीज़ें सेटल होने में टाइम ज़रूर ले सकती हैं, लेकिन ये मैं कह सकती हूँ कि अच्छे हालात या अच्छी खबरें भी हमें आपके लिए यहाँ पे नज़र आती हैं जो कि आपके मामलात को आपके मुताबिक कर देंगी रिगार्डिंग कारोबार। चाहे वो सेजिटेरियंस अगर पॉलिटिशियंस हैं या वो सेजिटेरियंस कहीं लाइमलाइट में हैं तो टाइम मुवाफिक है, लेकिन सिक्सटीन्थ तक केयरफुली स्टेटमेंट्स दीजिएगा अगर आप लाइमलाइट में हैं। सिक्सटीन के बाद फिर आप फ्री बर्ड है, फिर आप खुल के खेलिएगा। एक एहतियात जो वार्निंग जोन सेजिटेरियंस शुरू हुआ है ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त के बाद से, दोस्ती वाले हाउस में बहुत मोहतात हो जाइएगा। दोस्ती, रोमांस एरिया, बच्चों से रिलेटेड मामलात, कोई दुनियावी मामलात जो आपको ज़रा चीज़ें बग कर रही हैं, आपको यहाँ पे बहुत मोहतात हो जाना है। जो टाइम यहाँ पे हमारे पास आपका शुरू होता है ट्वेंटी सेवेंथ अगस्त से, तो आपको कुछ चीज़ें इरिटेट कर सकती हैं, कुछ चीज़ें आपको बग कर सकती हैं, तो ज़रा सा आपको केयरफुली डील करना है ताकि दोस्तियाँ भी आपकी ख़राब ना हो, लव लाइफ में भी कोई रखना ना आए। और इन या इन सारे मामलात की नीयत से इस हफ्ते में दुआओं की साथ भी है सेजिटेरियंस, सदका दे दीजिएगा ताकि जब आपकी तिजारत रब ताला से हो जाएगी तो इनकी नेगेटिव रेडिएशन आपके किसी मामले को भी डिस्टर्ब नहीं कर सकेगी, ये इतना मेरा यकीन है। फिर बहुत सारे सेजिटेरियंस के घर बदले जा सकते हैं, जो घर के अफराद हैं उनको ज़रा वाइजली डील कीजिए, घर वालों से दूरी की शक्ल में चीज़ें आपको डिस्टर्ब ना करें, चाहे वो उनकी बेहतरी के लिए आपका स्टेप क्यों ना हो।
और अगर आप घर की बुनियाद इस अरसे में रखते हैं तो इंशाअल्लाह कुछ हिचेस इंडिकेट तो होती हैं, लेकिन आपका मकसद कहते हैं ना जल्द या बदीर पूरा होता हुआ नज़र आता है कि आप अपने टारगेट को अचीव कर लोगे विद इन वन एंड हाफ ईयर, अगर घर का प्रोजेक्ट आप इस अरसे में अपना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे भी जो सितारे की जो पोजीशन है वो आपकी फेवर में है। सिर्फ एक ख़बर जो कि मैंने आपको हर बारी देनी है, अच्छी सेहत की कोशिश करेंगे तो सॉलिड सेहत अपनी बना लेंगे, और अगर आपने ये कोशिश में लापरवाही हुई ना की तो वज़न पुट ऑन करने का बहुत अंदेशा है। तो उसके लिए आपको अभी से अपना होमवर्क बना लेना है कि आप उसकी क्या स्ट्रैटेजी बनाते।